चाहे बीजेपी के देवेंदर फडनविस हो या शिफ सेना के उदफ ठाकरे, महराज की राजनीती में चाहे कोई भी आए, कोई भी जाए लेकिन दशकों से NCP सुप्रीमो शरत पवार का दबदबा कायम है और आप क्या जानते हैं कि पवार परिवार मराठा समुदाय से आता है और दूसरे राजनेतिक परिवारों की तरह महराज में पवार फामली की भी एक राजिसी विरासत है इतना ही नहीं इस परिवार का दूसरे सेक्टर जैसे के सानी, क्रिकेट यहां तक की फिल्मो और मागजीन से भी कनेक्शन है शरत पवार खुद BCCI के अध्यक्ष रह चुके हैं और इन्ही सब डीटेस के साथ आज हम आपके लिए विडियो लेकर आए हैं तो चलिए आपको बताते हैं शरत पवार की पूरी फामिली ट्री के बारे में इस फैमिली ट्री के जरीए शरत पवार के परिवार के बारे में समझा जा सकता है फैमिली ट्री की बात करें तो NCP प्रमुख शरत पवार का परिवार काफी लंबा चोड़ा है शरत परिवार के पिता का नाम गोबिंद राव है और मा का नाम शार्दा पवार शरत पवार के मा और पिता गन्ना सहकारी समीती से जुड़े और उसमें अच्छी इस्तिती रखते थे पिता गोबिंद राव बारामती खरीदी विक्री संग में लंबे समय तक रहे बारमती इलाके में कॉपरेटिव शुगर मिल्स भी स्थापित की फैमिली ट्री में आगे बड़ें तो शरत पवार चार भाई और एक बहन है सबसे बड़े भाई का नाम अप्पा साहिब दूसरे नंबर पर अनंत राव हैं और तीसरे भाई शरत पवार और चोथे भाई प्रताप हैं उनकी बहन का नाम सरोज बाटिल है शरत पवार के सबसे बड़े भाई अप्पा साहिब के दो बेटे हैं राजेंद्र और रंजीट, बड़े भाई राजेंद्र के बेटे का नाम रोहित है, अप्पा साहिब के पोते रोहित को पवार फेमली का उत्तरादिकारी माना जा रहा है, 2017 में रोहित ने पवार परिवार के बारामती के होम टाउन से जिला परिशत काचुनाग जीता था, ब अटो मोबाईल और अन्य चीजों का बड़ा बिजनिस है, दोनों भाईयों में लगातार संबाध होता है, आपको बता दें, उच समय पहले महरास्ट में उद्धव ठाकरे की सरकार बनने से पहले, जब अजित पवार ने रातो रात बीजेपी को समर्थन देने की बात कही तब खबरें सामने आई थी कि इस परिवार में दरार पढ़ रही है, अब फिर वैसे ही खबरें सामने आ रही है, हाला कि तब अजित पवार ने रातो रात पाला बदल लिया था, वो फिर बीजेपी के कैम से चाचा शरत पवार के पास लोड़ गए थे, इसके बाद उद् अजित पवार अपकी चाचा को तगड़ा चटका देकर पाईटी में दो फार कर देंगे, अजित पवार के दो बेटे हैं, जो रिष्टे में शरत पवार के पोते भी लगते हैं, शरत पवार ने एक पोते पार्ट पवार को इसी साल अपनी लोगसभा सीट से चुनाबी मै परिवार से चुनाब हारने वाले पहले सदस्य बने शरत पवार के बाद उनकी बेटी सुप्रिया सुले और भाई अनंत्राव के बेटे अजित पवार दो दशक से राजनीती में सक्रिये हैं शरत पवार की बेटी और दामात की बात करें तो बेटी सुप्रिया सुले सांसद हैं तो उनके पती सदानंद बड़े बिजनिसमेन हैं सुप्रिया सुले राष्टबादी कॉंग्रेस पायटी की नेता हैं वर्तमान में सत्रभी लोगसभा में सांसद हैं महाराष्ट सरकार में उलट फेर को देखते हुए सुप्रिया सुले ने वाटसप स्टेटर्स की जरीए कहा था तूप गया परिवार और पाइटी। बतादे की तमाम अटकलों के बीच महाराष्ट में अजीत पवार ने बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बना ली है। उनके सबसे छोटे भाई प्रताब गोबिंद राव पवार महाराष्ट के सबसे वड़े समाचार पत्र समू साकाल के मालिक हैं। उन्हें पदमश्री भी मिल चुका है। पूर शरत पवार अपने कॉलिज के दिनों में एक तेज गेंदवाज के रूप में जाने जाते थे। उनके ससुर सदाशिव राव डड़ची ट्रॉफी खेल चुके हैं। शरत पवार खुद तो क्रिकेट में करियर नहीं बना सके लेकिन BCCI के अध्यक्ष रह चुके हैं। शरत पवार 2005-2008 तक देश में क्रिकेट की सबसे बड़ी प्रशाशनिक संस था BCCI के चीफ रहे। इसके अलावा 2010-2012 तक वह इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के भी अध्यक्ष रहे। चरत पवार के भतीजे अजित पवार अपने कॉलिज के दिनों में एक बहुत अच्छे इस्पिनर के रूप में भी नजर आये थे। अजित के वेटे पार्ट को भी एक अच्छे क्रिकेटर के तौर पर IPL के दूसरे सीजन का दावेदार माना जा रहा था।